Hello students, let's start our lecture number 5, subject chemistry class 9th, okay, so हम start करेंगे, particles, next property particles की, particles of matter attract each other, particles of matter attract each other, okay, अब जो particles होते हैं matter के, वो एक दूसरे को attract करते हैं, उनके बीच भी एक force होती है, है, generally वैसे तो उस force को हम cohesion force बोलते हैं, चलिए छोड़िए उसको, आप उसको force of attraction बोल सकते हैं, ठीक है, तो यह force of attraction क्या होती है, कि intermolecular attraction होता है, particles के बीच में, जो उसे bound करके रखता है, जो उन particles को एक दूसरे से बाउंड करके रखता है, तो यह जो force of attraction है, यह different होती है, particles में, different kind के matters होते हैं, different ही force of attraction होगा उनके बीच में, तो चलिए इसको, एक activity के through हम perform करते हैं, अब यह देखते हैं, कि force of attraction जो है, वो different particles होती है, इसके लिए हम कुछ samples लेंगे, जैसे कि हम, चौक ले लेते हैं, चौक का पीस ले लेते हैं, चौक, और एक पीस आइस का ले लेते हैं, एक ले लेते हैं, हम iron nail, खील जो होती है न, iron nail, clear, आप क्या करना हैं आपको, इन्हें आपको one by one, इनको break करने की कोशिश करनी है, ठीक है, so try to break each of the substance taken one by one, क्या आप क्या observe करते हैं, कौन easily break हो जाता है, और किसे break करने में आपको ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है, या होता ही नहीं हो, इन तीनों में से easiest कौन सा break हो जाता है, तो force of attraction यानि कि जो आसानी से break हो रहा है, उसके particles के बीच में force of attraction जो है, वो क्या है, बहुत कम है, इसलिए वो आसानी से तूट गया, और चौक को तोड़ेंगे, आप आसानी से उसे हाथ से भी break कर सकते हैं, आपको वहाँ हँ तोड़े की भी ज़रूरती है, क्लियर, तो force of attraction between the particles of chalk is very weak, इसको तोड़ने में आपको थोड़ा ताकत लगानी पड़ेगी, ठीक है, आप उसको किसी हथोड़े या हैमर की help से या किसी और चीज की help से आप उसे तोड़ सकते हैं, और iron nail को तोड़ने के लिए तो आपको आपसे टूटेगा ही नहीं iron nail, क्य है, वो इतनी आसानी से तूटने वाला नहीं है, आपका चौक तूट जाए का बहुत easily, तो force of attraction चौक में क्या हुआ, सबसे कम हुआ, ठीक है, और उसके बाद आपका ice में, ठीक है, और सबसे ज़रा force of attraction किस में है, iron nail में है, तो यानि कि different type के जो particles होते हैं, उनमें different force of attraction होती है, अब देखे, आप आसानी से हाथ में अपना हाथ हिला सकते हैं, हम हिला रहे हैं आसानी से हाथ, हवा में अपना हाथ, ठीक है, एक pocket है, जिसमें water filled है, आप उसमें अपना हाथ आसानी से हिला सकते हैं, आप अपने हाथ से आसानी से लकडी को तोर सकते हैं, क्या क्या काम आप easily कर सकते हैं और आपको ये भी देखना है कि किस में आपका force of attraction जो है वो कम है सबसे कम है least है और किस में सबसे ज्यादा है अगर आप आसानी से हवा में हाथ हम इलाप आ रहे हैं आप में जो force of attraction है एयर के particles के बीच में वो बहुत कम है या फिर हम कहीं कि negligible है ना के बराबर है तबी तो हम easily हाथ को हावा में हिला सकते हैं clear that are you getting my point और पानी में आपको हाथ हिलाने में थोड़ा सा परेशानी आती है हिला लेते हैं आप पानी में अच्छे से of attraction थोड़ा जादा है अब वही चीज आप लकडी पर यह हमने थर्ड क्या लिया था वोड इसके बीच में आप इसको आप हाथ से ब्रेक कर सकते हैं यानि कि आप इसको वोड के बीच में अपने हाथ को लेके जाना है तो आप आसानी से ले जाएंगे नहीं क्यों क्योंकि यह बहुत प्रैक्टिकली भी आप करके देखेंगे तो आपसे लकडी ऐसे नहीं तूटेगी ठीके डाट मींस कि जो फोर्स ओफ अट्रेक्शन है इसके पार्टिकल्स के बीच में वो बहुत ही स्ट्रॉंग है वो इजिली नहीं तूटने माली क्लियर तो यह आपको एक्शाम्पल समने देखलिए हैं कुछ एक्टिविटीस हमने देखेंगे जिससे हमें पता चल चुका है कि फोर्स ओफ एक्शन को सकती है और किती लेश्ट हो सकती है कुछ चीजों को हम हाथ से आसानी से ब्रेक कर सकते हैं को चीज़ों के लिए हम हैवी हैमर भी यूज कर होंगे क्या क्या characteristics है एक तो जो भी matter होते हैं यह और made up of particles okay second the size of particles are very very small clear and third is third क्या था जो particles होते हैं उनके बीच में क्या होता है they have space between them clear उनके बीच में space होता है next क्या था they are in continuous motion वो लगतार motion करते रहते हैं और last क्या था आपका particles of matter attract each other ओके I think यह सारे points आपको activity के थूँ आपको बहुत अच्छे से clear हो गए होंगे चलिए आप अपना next जो topic है वो discuss करते हैं वो क्या है आपका states of matter states of matter generally हम कितने states पढ़ते हैं matter की solid, liquid and gas यही पढ़िए ना आपने अब तक solid liquid and gas okay तो normal conditions में अगर हम देखे normal temperature और normal pressure पर देखें तो matter इन तीनों में से किसी भी state में exist कर सकता है तो इदर इस solid, liquid और फिर gas gaseous form में जैसे कि आपका water है water तीनों form में exist करता है आपका solid होगा किस form में आइस की form में liquid होगा water की form में और जो vapors होती है उसकी steam जो होती है वो आपकी किस form में होती है जो यह तीनों आपकी form है solid, liquid and gas इनकी हम characteristics पढ़ेंगे और उनको discuss करेंगे इसमें से बहुत सारे questions पूछ लिए जाते हैं इनसे related reasons, reasoning questions जैसे give reason why ऐसा क्यूं हुआ तो इस तरीके questions पूछ लिए जाते हैं तो आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है यह topic भी ठीक है देखने में तो बहुत easy है लेकिन questions बहुत सारे आजाते हैं इसमें से, so let's start solid, solid, solid का अगर हम देखते हैं, ठीके, तो solid कैसे होते हैं, they have a definite shape and definite volume, उनका एक shape होता है, definite shape होता है, definite volume होता है, जैसे कि pen, definite shape है, यह change नहीं होता है, ठीके, और volume भी इसका definite है, आपकी यह table है, chair है, ठीके, books है, आपकी, यह आपकी sugar है, ice है, iron है, copper है, these all are the solids, यह सभी solid है, इसके अलवा, जो main difference है, liquid में, अगर हम देखें, तो liquid में क्या होता है, liquid has a definite volume, but not definite shape, क्योंकि liquid को आप जिस भी container में डालो कि वो उसी की shape ले लेता है, लेकिन volume उसका उतना ही रहता है, वो change नहीं होता है, तो definite volume तो होता है, पर definite shape नहीं होती है, जैसे कि आपका water हो गया, आपका milk है, oil है, petrol है, diesel है, kerosene है, इसी तरह से gas, gas जो होता है आपका ना तो इसका volume ही definite होता है और ना ही इसकी shape definite होती है, दोनों ही चीज़े change हो जाती है, जैसे कि steam, oxygen, nitrogen, carbon dioxide, chlorine, यह सभी क्या है, these are in the gaseous form, यह सभी gaseous form में होती है, okay,